सब्सक्राइब कीजिए dhyeya IAS चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार, मैं सुनील वर्मा dhyeya IAS टीम की ओर से आपका स्वागत करता हूँ ध्येय यूट्यूब चैनल पर। स्टूडेंट, हम बात करेंगे डेली करंट अफेयर्स के प्रोग्राम पर, जैसा कि हम प्रतिदिन करते आए हैं। इसमें हम कवर करने का प्रयास करते हैं हिंदी के न्यूज़पेपर के साथ साथ इंग्लिश के न्यूज़पेपर, और जहां से भी आपके लिए परीक्षा उपयोगी सामग्री मिल सकती है उन सभी रिसोर्स को हम कवर करने का प्रयास करते हैं। और हमारा उद्देश्य यही होता है कि जो टॉपिक्स आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो, वह उनका सोर्स कोई भी हो, हम उसको क्या करें, आपके सामने प्रेजेंट करें। तो साथ ही साथ इसमें मेरे रिसर्च के इनपुट्स भी होते हैं, अर्थात जो खबरें आपको कहीं पर मिल सकती हैं उसमें मैं क्या करता हूं, अपनी तरफ से रिसर्च करके मैं उस टॉपिक को आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जिस प्रकार का ट्रेंड है, जिस प्रकार का उसका अप्रोच है, उसके अनुसार उसको डालने का प्रयास करता हूं। आइए स्टूडेंट, आज देखते हैं आज की कौन सी हमारी प्रमुख खबरें। सबसे पहले हम बात करेंगे कोयला उत्पादन बढ़ाने की नई नीति। आपको पता है कि कोयला के प्रोडक्शन को लेकर अभी दो दिन पहले ही सरकार ने एक नई पॉलिसी को जो है कि सामने रखा है। इसमें यह लक्ष्य रखा गया है कि आने वाले समय में जो हमारी आयात पर अभी कोयले को लेकर जो निर्भरता बनी हुई है, अर्थात अभी हम जो हमारे एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी कोयले की आवश्यकता है उतना उत्पादन हम नहीं कर पा रहे हैं और हमें बहुत बड़ी मात्रा में आयात करना पड़ता है, इसको लेकर हम बात करेंगे। देखेंगे आखिर इस नई नीति में ऐसा क्या है, कैसे आने वाले समय में यह नीति हमारे लिए यूजफुल हो सकती है। वहीं जो अगली खबर होगी उसमें हम बात, बात करेंगे विलुप्त हो गई चाइनीज पेडल फिश, अर्थात यह मछली की एक प्रजाति है और यह विलुप्त हो गई। देखेंगे इसके विलुप्त होने का कारण क्या है, तो साथ ही साथ यह किस क्षेत्र में पाई जाती थी और किस तरह से ये इन्वायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होती। वहीं जो अगली खबर है उसमें हम बात करेंगे पंद्रह देशों के राजनयिकों का कश्मीर दौरा। अगर आपने देखा होगा तो वह आज वह दौरा चल रहा है उनका, और देखेंगे ये राजनयिकों का ये जो दौरा कराया जा रहा है इसके पीछे के कारण क्या है। और वहीं देखेंगे तीन अनुच्छेद 370 में जो हमने परिवर्तन किया, उस परिवर्तन के बाद कश्मीर के हालात को लेकर किस प्रकार के जो है कि तर्क सामने आ रहे हैं और किस प्रकार उस पर समीक्षक के साथ साथ जो उसकी आलोचना करने वाले हैं, जो परिवर्तन हुआ उनके कुछ तर्कों पर हम बात करेंगे। आइए स्टूडेंट, हम एक एक करके इन खबरों को विश्लेषित करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कोयला उत्पादन बढ़ाने की नई नीति। आपको पता है कि कोयला क्या है, एक हमारे लिए बेसिक, अ, जो है कि मूलभूत चीज है जिससे हम क्या करते हैं, एनर्जी का प्रोडक्शन करते हैं। आपने सुना होगा कि भारत में कोयला का भंडार बहुत ज्यादा है। विश्व में अगर देखें तो हमारे पास चौथा जो है कि कोयले का रिजर्व है। बावजूद इसके हम जो है कि बहुत बड़ी मात्रा में कोयले का आयात करते हैं। यह आयात इस वजह से करते हैं क्योंकि हम उत्पादन नहीं कर पाए। उत्पादन नहीं कर पाए, इसके पीछे दो कारण हैं। पहला कारण तो यह है कि आपको पता है कि 2014 में सुप्रीम कोर्ट ने बहुत से जो आ, हमने जो है कि क्या किया था, बोली लगाकर जिन लोगों को लाइसेंस दिया था वो लाइसेंस कैंसिल कर दिए गए थे। बाद में दोबारा लाइसेंस देने का प्रयास किया गया, जिन लोगों ने सुप्रीम कोर्ट ने जिनका कैंसिल कर दिया था, तो वह जो कैंसिल हुए ब्लॉक थे कोयला के, उनको हमने दूसरे लोगों को देने का प्रयास किया, लेकिन वो बहुत ज़्यादा अभी नहीं हो पाए। और इन सभी कारणों के साथ साथ जो है कि हमारे पास अभी टेक्नोलॉजी से लेकर हमारे पास कोयला के खनन के लिए इन्वेस्टमेंट की कमी देखी जा रही थी। इसी कारण सरकार ने फैसला किया है कि अब क्या करेगा, वह कोयला के उत्पादन को बढ़ाने का प्रयास करेगा, जिससे क्या करे हमारे जो कोयला आयात जो हम करते हैं उसमें कमी आ सके। क्योंकि जब हम कोयले का आयात करते हैं तो बहुत बड़ी हमारी जो विदेशी मुद्रा है उसमें खर्च होती। तो उसी से संबंधित जुड़ी हुई एक खबर है, आइए हम एक एक करके इसके मिनट्स पर चर्चा करते हैं। कोयला और खनन मंत्री प्रहलाद जोशी ने कहा है कि सरकार कोयला खनन को उदार करेगी। यहाँ पे जो लिबरलाइज करने की बात कही है, उदार करने की बात कही है, इसका मतलब यह है कि कोई अभी पॉलिसी थी जो कि कम उदार थी, उसको हम और उदार करेंगे। और किसके पॉइंट ऑफ व्यू से उदार करेंगे? जो इन्वेस्टर होते हैं, जिससे अधिक से अधिक जो है कि इसमें जो है कि ग्रुप, कंपनी, पार्टियां इसमें अपना पार्टिसिपेशन दे सके, अपना योगदान दे सके और उससे क्या हो सके, कोयले का उत्पादन बढ़ाया जा सके। अभी तक जो अधिकांश जो है खनन कोल जो है होता है वो कोल इंडिया लिमिटेड के द्वारा किया जाता है। और अब सरकार यह चाहती है इसमें प्राइवेट सेक्टर और विदेशी कंपनियों को शामिल करके हम उत्पादन को अपने बढ़ाएं। एक चीज और यहाँ पे हम पर्यावरणीय मुद्दों पे थोड़ा संक्षेप में बात करेंगे कि कोयला कैसे जो है कि पर्यावरण को प्रदूषित करता है। अभी मैंने आपसे एक दो दिन पहले ही बात की थी और वह बात की थी लिग्नाइट जो कोयले के आधार पर। अब हम थर्मल एनर्जी बनाने का जो प्रयास कर रहे हैं उससे किस प्रकार की पर्यावरणीय चुनौतियां आ सकती हैं, तो दरअसल हम उस पर ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, लेकिन हाँ अगर आप मुझे सुन रहे हैं तो आप थोड़ा सा इसके काउंटर में कुछ तर्कों को आप अपने दिमाग में माइंड सेट करके कि आपने पुराना वीडियो देखा है, आपको याद है कि किस चीज़ से क्या इंपैक्ट होता है, आप इसको चेक करते हुए चल रहे हैं। कुल मिलाकर इसमें क्या किया जाएगा, कंपनियों को बढ़ाया जाएगा जिससे कोयला के उत्पादन को बढ़ाया जा सके। आपको पता है भारत की घरेलू आवश्यकताएं ज़्यादा है, तो साथ ही साथ भारत के पास जो ऊर्जा बनती है, जो हम बिजली बनाते हैं, उसमें सबसे ज़्यादा ऊर्जा हम बनाते हैं कोयला से। लगभग सत्तर प्रतिशत जो है कि हमारी ऊर्जा की आपूर्ति किसमें, थर्मल पावर प्लांट अर्थात कोयला से चलने वाले पावर प्लांट पर। और उसके लिए हम क्या करते हैं, बहुत बड़ी मात्रा में जो है कि हम उत्पादन भी करते हैं, लेकिन जितना उत्पादन करते हैं वो कम रह जाता है। इसलिए भारत के पास जो भारत कोयले का चौथा सबसे बड़ा भंडार है, और जब भंडार हमारे पास है तो हम इसका उत्पादन करेंगे तो इससे क्या होगा, आयात में कमी आएगी।
अगर कोयला रिजर्व की विश्व में हम देखा, देखें तो हमें पता चलेगा स्टूडेंट कि जो है कि यूएसए में 27 परसेंट और रूस में जो है कि 17 परसेंट, चीन में जो है कि 13 परसेंट और लगभग 10 प्रतिशत योगदान जो है कि भारत का है, अर्थात इसमें रिजर्व पाया जाता है। कुल मिलाकर हम फोर्थ लार्जेस्ट क्या है रिजर्व रखते हैं कोल का। इसके बावजूद हमें क्या करना पड़ता है, काफ़ी आयात करना पड़ता है। अगर हम यह दस परसेंट का डिस्ट्रीब्यूशन देखें तो इसमें कुछ प्रमुख राज्य जो आपको नजर आएंगे वह है आपका झारखंड, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, पश्चिम बंगाल, मध्य प्रदेश, तेलंगाना। और यह जो मैं डेटा दे रहा हूं यह डेटा है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के आंकड़ों के हिसाब से इन राज्यों में क्या है जो है कि कोयला का जो रिजर्व है वो काफी बड़ी मात्रा में है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम बहुत बड़ी मात्रा में आयात करते हैं और यह जो आयात होता है 235 मिलियन टन का होता है। समझ लीजिए कितनी बड़ी मात्रा है, हम इसको क्या करते हैं, आयात करते हैं। हम इस पॉलिसी, इस नीति के माध्यम से क्या कर रहे हैं कि अगर हम चाहें, अगर हम प्रोडक्शन ठीक से करें तो इस 235 जो है मिलियन टन में से 135 मिलियन टन का उत्पादन हम खुद कर सकते थे अगर हमने सही पॉलिसी अपनाई होती। और इससे क्या होता, लगभग हमें टोटल केवल 100 मिलियन जो है कि टन का क्या करना होता, आयात करना होता। लेकिन कुछ ना कुछ कमियां हैं जिनके वजह से हम उत्पादन नहीं कर पाए। यह जो हम 235 मिलियन जो आ, हम जो है कि टन का उत्पादन का जो आयात कर रहे हैं, अगर इसमें से हम 135 मिलियन टन का भी उत्पादन कर लेते तो इससे जो है कि सरकार को 1.71 लाख करोड़ रुपए की क्या हो सकती थी, बचत हो सकती थी। इसलिए अब जो भी हम पॉलिसी बनाएंगे उसके उद्देश्य में क्या होगा कि हमको किसी भी तरह से अपना उत्पादन बढ़ा के आयात को क्या करना है, कम करना है। देखिए हुआ क्या था, अगस्त 2019 में भी, अर्थात कुछ समय पहले भी कोयले के खनन के लिए कुछ प्रावधान किए गए थे, जिससे क्या हो, जो कोल इंडिया लिमिटेड हो उसकी मोनोपोली खत्म की जा सके। मोनोपोली का मतलब है कि अधिकांश कोल के ब्लॉक उसी के पास है, वही उत्पादन करती है और इसमें अन्य जो है कि लोगों को, अन्य कंपनियों को जोड़ा जा सके, ये हमने कुछ प्रावधान करने का प्रयास किया था। ये जो मोनोपोली नहीं खत्म हो पाए, इसके पीछे के एक अगर हम कारणों में देखें तो हमारे यहाँ एक जो है कि एक्ट है जिसका नाम है mines and minerals development and regulation act 1957। इसका एक प्रावधान है जो जिसमें लिखा हुआ है कि केंद्र सरकार कोयला के खनन का लाइसेंस उसी कंपनी को दे सकती है जो तीन सेक्टरों से संबंधित हो। अर्थात जैसे हमने कहा कि हम क्या करेंगे, सीआईएल के साथ साथ अन्य लोगों को इसमें शामिल करेंगे और इसके लिए हमने अगस्त 2019 में प्रयास किए। लेकिन हमारे पास जो एक्ट है जिसका नाम है माइंस एंड मिनरल्स एक्ट 1957, उसमें लिखा है कि कोयला का उत्पादन या करने के लिए जब लाइसेंस दिया जाएगा तो उसी कंपनी को दिया जाएगा जो कि क्या है, जो तीन क्षेत्रों से संबंधित हो। वह क्या हुआ, आयरन एंड स्टील, अर्थात वह क्या हो, जो है कि आयरन और स्टील का जो उत्पादन करने वाली कंपनी हो। आपको पता है कि आयरन और स्टील की जो उत्पादन करने वाली कंपनियां हैं उनको बड़ी मात्रा में कोयला चाहिए होता है। तो हम अगर कोई कंपनी मान लीजिए पहले से 10 कंपनी है और उसमें हम चाहते हैं कि 15 कंपनियां हो जाएं, तो जो 5 कंपनी हम ऐड करेंगे उस 5 कंपनी का संबंध इन 3 सेक्टरों से होना चाहिए। या तो वह आयरन और स्टील के प्रोडक्शन से जुड़ी हो, या पावर अर्थात वह एनर्जी बनाती हो, या फिर क्या हो कोल वॉशिंग सेक्टर से क्या हो वह संबंधित हो, तभी हम क्या कर सकते हैं, उसको लाइसेंस दे सकते हैं। अब इनके वजह से क्या हुआ कि जो कंपनियां आनी थी, अर्थात हमने उम्मीद की थी कि बहुत सी कंपनियां आ जाएंगी, हमने क्या किया था, जो वो कंपनियां आई तो उन कोई कंपनी ऐसी नहीं थी जो इस सेक्टरों से संबंधित हो। अर्थात हमें जितनी उम्मीद थी कि हमारे पास क्या होंगे, बहुत सी कंपनियां आएंगी, लेकिन जब यह कंडीशन थी, अर्थात ये जो 3 शर्तें पूरा करनी थी, इसके वजह से हमारे पास कंपनियां कम आई। अब कम, अब क्या कर रही है कैबिनेट, एक अध्यादेश लाने जा रही है और ये, ये जो अध्यादेश लाएगी इसका नाम होगा मिनरल्स लॉज। ध्यान दीजिए, मिनरल्स लॉज अमेंडमेंट ऑर्डिनेंस 2020। और यह जो नाम होगा इसमें क्या किया जाएगा कि मिनरल्स के जो नियम हैं उसमें अमेंडमेंट किया जाएगा, और यह क्या है, ऑर्डिनेंस के माध्यम से। और इस ऑर्डिनेंस को कब की इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, वर्ष चल रहा है 2020। इसके माध्यम से चूंकि यह अमेंडमेंट है तो किसी न किसी कानून में परिवर्तन कर रहा होगा, दो जो कानूनों में संशोधन किया जाएगा। पहला होगा the coal mines special provisions act 2015, अर्थात ये जो हमने 2015 में कानून बनाया था, और जो मैंने आपको बताया कि उन्नीस सौ सत्तावन का कानून जिसमें यह तीन क्राइटेरिया का क्या बात की गई है, बात की गई है। देखिए ये तीन क्राइटेरिया है, इनकी बात की गई है। तो दरअसल इसमें इनसे संबंधित जो प्रावधान है 1957 के एक्ट में, उसको क्या किया जाएगा, हटाया जाएगा, जिससे अधिक से अधिक कंपनियां क्या कर सकें, इसमें हिस्सेदारी कर सकें। यह जो कि पहला जो संशोधन यह किया जा रहा है कि अब किसी भी क्षेत्र की कंपनी क्या कर सकती है, उत्पादन कर सकती है। जरूरी नहीं है कि जो तीन सेक्टर हमने बताए उन्हीं तीन सेक्टरों से संबंधित है। क्यों क्यों ऐसा किया जा रहा है? क्योंकि हम इसी में संशोधन कर दे रहे हैं। तो अब किसी भी क्षेत्र की कंपनी होगी, अगर वह चाहेगी कि हम कोयला उत्पादन करना चाहते हैं तो कर सकती है। इसके साथ साथ एक और नियम में परिवर्तन किया जाएगा, कैप्टिव एंड यूज क्राइटेरिया को समाप्त किया जाएगा। इसका मतलब क्या है? मान लीजिए अभी जो है कि एक कंपनी है और यह जो कंपनी है इस कंपनी का नाम है ए, और ये कंपनी क्या कहती है, ये आयरन या स्टील का क्या करती है, प्रोडक्शन करती है। इसने क्या किया, 100 टन का जो है कि कोयले का उत्पादन किया। अब ये जो कोयले का उत्पादन किया तो इसका मतलब है कैप्टिव एंड यूज का मतलब है कि आप अंतिम समय तक आप ही उसका यूज करेंगे। अर्थात इसने अगर 100 टन का उत्पादन किया तो 100 टन क्या करेगा, इसी को कंपनी को खर्च करने हो। अगर ये चाहे कि हम 100 टन का हमने उत्पादन किया और किसी खास समय में, किसी खास समय में जब क्या हो स्टील की डिमांड कम हो, तो सोचिए कि हमारे पास अगर 20 जो है कि टन क्या हुआ है, कोयला बचा हुआ है, हम किसी थर्ड कंपनी को अर्थात बी को बेच दें तो ये बेच नहीं सकती थी। अर्थात यह जो कोयले का उत्पादन कर रही थी सिर्फ सिर्फ अपने लिए यूज कर सकती थी, यह कोई भी हिस्सा दूसरी कंपनी को बेच नहीं सकती थी। कई बार क्या होता है कि कंपनियां जो उत्पादन कर लेती हैं लेकिन उनको लगता है कि उसको कहीं बेच देना चाहिए, यह बेच नहीं पाती थी। अब क्या किया जाएगा कि यह क्राइटेरिया हटा दिया गया है, अर्थात एक कंपनी ने उत्पादन किया, उसके पास लगता है कि अब सरप्लस कोयला है तो उसको मार्केट में वो बेच सकती है। इससे क्या फायदा होगा कि कंपनियों के पास दोनों विकल्प होंगे, वह खुद भी अब यूज करे और साथ ही साथ जब लगे उसको कि उसके पास सरप्लस उत्पादन हो गया है और स्टील और के लिए या जो भी कंपनी है उसको वह खुद नहीं खर्च कर पाएगी तो क्या करे, उसको बेच दे। इन प्रावधानों में क्या किया जाएगा कि जैसे ही जो ये दोनों प्रावधान इफेक्टिव होंगे तो इससे न सिर्फ उत्पादन जो है कि आ, क्या होगा बढ़ेगा, बल्कि सरकार का राजस्व भी क्या होगा बढ़ेगा। अभी क्या होता था, उत्पादन जब कम होता था तो सरकार को राजस्व भी क्या होता था, कम प्राप्त होता था, और जब उत्पादन क्या होगा ज्यादा होगा तो राजस्व भी सरकार को क्या आएगा, ज्यादा प्राप्त होगा। इसलिए हम क्या कर रहे हैं, ऐसा प्रयास कर रहे हैं। ये देखिए मैं आपको एक एरिया में दिखाता हूं और इस एरिया में क्या लिखा हुआ है, इसमें लिखा है कोल ऑयल और नेचुरल गैस। यह जो एरिया है आपको यह जो दिखाई देगा यह कौन सा एरिया है, आपको कोयला वाला यह एरिया है। और ये जो कोयला वाला एरिया है आपको दिखाई दे रहा होगा ये कुछ खास क्षेत्र विशेष में यह केंद्रित है। लेकिन अगर हम चाहें तो इसको क्या कर सकते हैं, इस कोयले को हम क्या कर सकते हैं, ट्रांसपोर्ट करके कई जगह पर यूज कर सकते हैं। लेकिन ट्रांसपोर्ट हम तभी करेंगे जब क्या हो, प्रोडक्शन हमारे पास बहुत ज्यादा हो। अभी तो हमारे पास प्रोडक्शन ही कम है, तो इसलिए क्या होता है हम जो है ऑस्ट्रेलिया से लेकर बहुत से देशों से हम क्या करते हैं, कोयले के जो है कि आयात करते हैं। तो दरअसल इससे क्या होगा, आयात में हमारी कमी आएगी, जैसा कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया। जैसा कि मैंने बताया कि सुप्रीम कोर्ट ने 2014 में क्या किया था, 204 कोल ब्लॉक एलोकेशन अर्थात जो आवंटन था उसको कैंसिल कर दिया था। आपने कोल स्कीम का नाम सुना होगा, और जब ये सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट को लगा कि इसमें जो है कि भ्रष्टाचार हुआ, उसने कैंसिल कर दिया। उसके बाद से इन 204 जो कैंसिल किए गए थे इसमें से मात्र 29 ब्लॉक को ही दोबारा लाइसेंस प्रदान किया गया है, और इसके वजह से कोयले का उत्पादन काफी घटा है, और इस कोयले के उत्पादन घटने के कारण हमारी आयात पर क्या हुई है, निर्भरता बढ़ी है, और इसी को हमें क्या करना है, जो है कि बढ़ाना। अब इससे क्या लाभ होगा, जैसा कि आपके स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इससे क्या होगा, आयात कम होगा, इससे ऊर्जा व्यापार मार्केट बढ़ेगा। अर्थात अगर हम ज्यादा प्रोडक्शन करते हैं तो जैसे हम आयात कर रहे हैं ऐसे हम बहुत से देशों को क्या कर सकते हैं, कोयला निर्यात कर सकते हैं। प्रतिस्पर्धा चूंकि अभी जैसे मैंने बताया कि सीआईएल प्रमुख कंपनी है, उसी के पास ज्यादा जो है कि कोल ब्लॉक है। इससे क्या होगा, जब अन्य कंपनी आएंगे तो प्रतिस्पर्धा बढ़ेगी। जैसा कि हमने टेलीकॉम सेक्टर, हर सेक्टर में हम देखते हैं जब प्रतिस्पर्धा बढ़ती है तो कीमतें क्या होती हैं, कम होती हैं, और इसका फायदा जो है कि किसको होता है, सरकार को होता है, और जो हमारे घरेलू उपभोक्ता है उनको फायदा होता है। तो कुल मिलाकर यह थी खबर। अब हम बात करेंगे जो हमारी दूसरी खबर है। हमारी जो दूसरी खबर है वह है आपके 15 देशों के राजनयिकों का कश्मीर दौरा। यहाँ पे हेडिंग नहीं है, थोड़ा सा टाइपिंग में दिक्कत हुई है। तो कुल मिलाकर हम खबर देखते हैं। जैसा कि आपको ने न्यूज़पेपर देखा होगा, अगर टीवी देखा होगा तो भारत सरकार 15 देशों के राजनयिकों को जम्मू कश्मीर भेज रही है। जम्मू कश्मीर इसलिए भेज रही है कि दरअसल जब से हमने क्या किया, अनुच्छेद 370 में परिवर्तन किया है, साथ ही साथ 35 ए में संशोधन किया है, उसके बाद से क्या हुआ है कि कई तरह के पक्ष आए हैं। कुछ देशों ने हमारी आलोचना की, हालांकि हमने अपना पक्ष रखा, उनका मुंह बंद हो गया। उसमें आप जैसे तुर्की का देख सकते हैं, आप चीन का नाम ले सकते हैं, पाकिस्तान तो क्या होता है चिल्लाता ही रहता है। तो इसके वजह से क्या हो रहा है, एक वैश्विक समूह में दरअसल लंबे समय से यह कयास लगाए जा रहे थे कि जम्मू कश्मीर में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। इसके पीछे एक प्रमुख कारण यह भी था कि वहां पर इंटरनेट की सुविधाएं पूरी तरह से अभी बहाल नहीं हो पाई और ये जो इंटरनेट सेवाएं बंद थीं और जो अभी जो पूर्णतः चालू नहीं हो पाई हैं, यह विश्व में अब तक की सबसे लंबी जो है कि इंटरनेट शटडाउन के रूप में इसको देखा जा रहा है। तो कई लोगों का यह कहना है कि चूंकि वहां पर जितने भी वहां के नेता थे उनको अभी जेल में रखा गया है, वहां पर मानवाधिकार का हनन हो रहा है, वहां पे बेसिक सुविधाएं नहीं है, तो इसको क्लियर करने के लिए भारत सरकार ने, जैसा कि आपको पता है, अक्टूबर 2019 में भी जो है कि यूरोपीय सांसदों को वहां पे भेजा था, वह विजिट करने गए थे और उन्होंने कहा था कि जिस प्रकार की निगेटिविटी फैलाई जा रही है ऐसा कुछ बहुत उनको देखने को नहीं मिला। इसी क्रम में अब भारत सरकार ने 15 देशों के राजनयिकों को और वहां पे भेजा है। यह 2 दिवसीय दौरा है, उसमें वो विजिट करेंगे, देखेंगे कि दरअसल जम्मू कश्मीर में जो हमने परिवर्तन किया है उस परिवर्तन में 5 अगस्त से लेकर अभी तक क्या उनको दिखाई देता है, क्या जो विश्व में एक जो है कि जो हमारे प्रतिद्वंदी हैं या जो हमें कुछ ऐसे देश हैं जो हमें बदनाम करना चाहते हैं, ये वास्तव में हकीकत है कुछ या सही में ऐसा कुछ होता दिखाई दे रहा है, इसके लिए विजिट करवाया जा रहा है। आइए स्टूडेंट एक एक करके हम इसको कवर करते हैं। 5 अगस्त 2019 को हमने क्या किया था, 370 और 35 में संशोधन किया था और कई तरह की आशंकाएं लगाई गई थी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। यह कहा गया कि भारत के जो है कि यह अखंडता के लिए दिक्कत है, कई प्रकार के और भी शब्द यूज किए गए जिनका मैं यूज नहीं करूंगा क्योंकि वो फालतू के शब्द थे। उसी क्रम में चीन, तुर्की, मलेशिया, पाकिस्तान के अलावा आपको पता है किसी देश ने विरोध नहीं किया, लेकिन चूंकि इंटरनेट शटडाउन की कंडीशन होने के कारण और कुछ लोगों के द्वारा यह प्रचार करने के कारण वहां पर सब कुछ ठीक नहीं चल रहा, तो हमारा जो विश्व में अब हमारी जिम्मेदारी क्या थी, सर भारत सरकार क्या समझ रही थी कि हम इस पे स्पष्टीकरण देते हैं और ऐसा ही स्पष्टीकरण हमने कुछ समय पहले दिया था और इन्हीं कारणों से भारत सरकार 15 देशों के राजनयिकों को क्या कर रही है, जम्मू कश्मीर के 2 दिवसीय दौरे पर ले जा रही है। यह 9 और 10 जनवरी को होगा, अर्थात आज भी यह दौरा अभी चल रहा है। ये जो 15 देश हैं इनका नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। यह यूएसए, दक्षिण Korea, Vietnam, Bangladesh, Fiji, Maldives, Norway, Philippines, Peru, Argentina, Morocco, Nigeria, Guyana, टोगो, यहाँ ध्यान दीजिए, टोगो, उज्बेकिस्तान, ये पंद्रह देश हैं जहाँ के राजनयिकों को लिया गया है। इन यह जो देश हैं समानता हम इनसे उम्मीद करते हैं कि क्या होगा, न्यूट्रल रहेंगे और न्यूट्रल रहकर अपनी जो हुई है इन स्थिति दिखाई देगी इनको यह बताएंगे। क्योंकि जो पिछला दौरा हुआ था जिसमें तीस जो है कि यूरोपीय सांसदों को हमने जो है कि निमंत्रित किया था कि वो जम्मू कश्मीर जाकर भेजें, उसमें से कुछ सांसद नहीं गए थे और उसके वजह से उन्होंने कहा था कि नहीं, भारत सरकार कह रही थी कि वो प्रतिबंध लगा रही थी, आपको वही रिपोर्टिंग करनी है जो हम कह रहे हैं, इसके वजह से वो नहीं गए थे, तो कुछ उसकी आलोचनाएं भी हुई थी। तो इसलिए अब हमने पंद्रह देशों के लोगों को, राजनयिकों को हमने भेजा है, वह जाएंगे। इसमें देखिए एक देश है यूएसए, जो कि क्या होता है, मानवाधिकार को लेकर काफ़ी मुखर नीति अपनाता है। अभी हमने हांगकांग में देखा, अभी हमने जो है कि तुर्की में देखा, हमने कई जगहों पर देखा कि जैसे मानवाधिकार का हनन होता है तो ये सामने आता है, तो इसको भी हमने शामिल किया है। स्वाभाविक ये हमारे दबाव में नहीं आएगा, लेकिन अगर यह जो हमने दल भेजा है, जो राजनयिक गए हैं, अगर यह आके बताते हैं कि हाँ सही में जो जम्मू कश्मीर की जो कंडीशन है वह जो खराब नहीं है जैसा कि कुछ लोग बता रहे हैं, सब कुछ ठीक है, तो क्या होगा, कहीं कहीं भारत के पक्ष में जो है कि अंतर्राष्ट्रीय जो मानवाधिकार के क्षेत्र में या उसकी जो एक पहचान है भारत की वो मजबूत होगी। और इसी के लिए हमने इनको क्या किया है, भेजा है। आपको पता है तो ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कोऑपरेशन एक संगठन है जिसमें जो आ, मुस्लिम कम्युनिटी के जो देश हैं, खासकर गल्फ कंट्री पाकिस्तान भी उस आ, जो है कि उसमें शामिल होता है, आपको पता है। तो ये जो सभी देश हैं, ये पाकिस्तान बार बार कहता आया है कि वह क्या करे, जम्मू कश्मीर को लेकर अपना जो है कि एक जो है कि राय बनाए और उस पर विचार प्रकट करे। तो दरअसल इनकी भी एक बैठक जो है कि पाकिस्तान में होने वाली है। और ऐसे समय में जब हमारे पास अगर क्या होगा, यह जो हमने राजनयिकों को भेजा है, जब यह वापस आके बताएंगे कि नहीं सब कुछ ठीक चल रहा है, तो इस प्रकार के ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अगर कोई टिप्पणी की जाती है तो उससे हमें कोई खासी कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि हमारी अंतर्राष्ट्रीय छवि जो बनेगी वह किस तरह की बनेगी, मानवाधिकार संरक्षण। दरअसल है क्या कि जम्मू कश्मीर और कुछ अन्य जम्मू कश्मीर को लेकर जो है कि पाकिस्तान और कुछ अन्य जो देश हैं वह क्या है, काफ़ी मुखर नीति अपनाए हुए हैं। उनका कहना यह है कि भारत सरकार वहां पे गलत कर रही है। तो इन्हीं सब चीज़ों का समाधान करने के लिए प्रयास किया गया है। और यह दरअसल अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर भारत की छवि को किस तरह से परिवर्तित करेगा यह तब पता चलेगा जब आज शाम तक क्या होगा, इसकी रिपोर्ट्स आएगी। तो अगर आप कभी भी न्यूज़पेपर पढ़ें तो उसमें थोड़ा सा देख लीजिएगा कि जो पंद्रह राजनयिक देशों के राजनयिक गए हैं, इन्होंने क्या रिपोर्टिंग की है। आइए स्टूडेंट, हम बात करते हैं अपनी तीसरी खबर पर। तीसरी जो हमारी खबर है वह है विलुप्त हो गई चाइनीज पेडल फिश। पेडल फिश क्या है, एक मछली है। पहले मैं आपको इसका इमेज ही दिखा देता हूं तो समझना क्या होगा, आसान होगा। ये देखिए, आपको जो नीचे वाली मछली है यह है आपकी चाइनीज पेडल फिश और यह जो है अमेरिकन पेडल फिश।
ये पेडल फिश क्या होती है, मछली की एक खास प्रजाति है जो कि काफ़ी लंबी होती है और इसकी लंबाई, यह तो लंबाई होती ही बहुत ज़्यादा है, इसके साथ साथ इसका यह जो नाक है यह वाला हिस्सा काफ़ी जो है कि इंपॉर्टेंट होता है। आप दोनों का देख सकते हैं। यह आपका अमेरिकन फिश है, ये चाइनीज पेडल फिश है और यह जो प्रजाति है काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। किस तरह से इंपॉर्टेंट होती है, यह दरअसल क्या करती है कि जो देखिए आकार में काफ़ी बड़ी होती है। अगर हम चाइनीज पेडल फिश की बात करें तो यह जो है कि तेईस फीट तक लंबी हो सकती है। अब तेईस फीट आप समझ सकते हैं छोटी मछली नहीं है। तो है क्या कि देखिए किसी क्षेत्र में कोई मान लीजिए मैरीन एरिया है, कोई नदी का क्षेत्र है या कोई भी क्षेत्र जलीय क्षेत्र है, तो उसका हर क्षेत्र का अपना क्या होता है, एक इकोसिस्टम होता है। वह इकोसिस्टम बैलेंस रहे वह इस पर निर्भर करता है कि जो उसमें जीव रह रहे हैं उनकी एक्टिविटी कैसी है। स्वाभाविक है अगर वह जीव सभी जीव संतुलित मात्रा में है तो क्या होगा, सभी चीजें ठीक ठाक चलेंगे। है क्या ये जो जीव है, जो पेडल फिश है, ये छोटे मछलियों को खाती थी और इससे क्या होता था, छोटी मछलियों की संख्या क्या रहती थी, कंट्रोल रहती थी। और उसके साथ साथ कई प्रकार के इन्वायरमेंटल इंपॉर्टेंस होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूं कि अगर आपको एक जंगल है, उस जंगल में पहले शेर हुआ करते थे, टाइगर हुआ करते थे, अब शेर और टाइगर ना रहें तो क्या वो इकोसिस्टम वैसा ही रहेगा? ऐसा नहीं है, क्योंकि टाइगर और शेर क्या कर रहे थे, जो शाकाहारी जीव थे उनको खाकर बैलेंस कर रहे थे। शाकाहारी जीवों की संख्या जब ज्यादा होगी तो क्या होगी, वो पेड़ पौधों को ज्यादा खाएंगे, पेड़ पौधे जब ज्यादा खाएंगे तो धीरे धीरे पेड़ पौधों की संख्या कम होने लगी, अर्थात जो पूरा इकोसिस्टम बना होता है वह डैमेज होने लगता है। और इसी के कारण क्या हुआ है, दरअसल यह जो जीव विलुप्त हो गया है, इसी को लेकर यह न्यूज है। आइए स्टूडेंट हम एक एक करके इसके मिनट्स को समझते हैं। इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये जो है कि सिफेरस ग्लाडियस, इसका जो है कि क्या है, जो है कि चाइनीज सॉरी इसका वैज्ञानिक नाम है। इसको एक नाम और दिया जाता है, वह है चाइनीज स्वॉर्ड फिश। ध्यान दीजिएगा, स्वॉर्ड फिश, जैसे आपने देखा होगा ना, स्वॉर्ड मतलब होता है तलवार, तो चाइनीज स्वॉर्ड फिश के नाम से इसको जाना जाता है। क्यों? क्योंकि इसकी देखिए नाक जो देख रहे हैं वो तलवार की तरह आगे निकली होती है, इसके कारण इसको यह नाम दिया गया। और आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यह जो जीव है कि यह काफ़ी जो है कि पुराना जीव है, अर्थात ऐसा नहीं है कि यह अभी पृथ्वी पर आया और विलुप्त हो गया। इस जीव का जो अस्तित्व है लगभग 200 मिलियन वर्ष पूर्व से है, अर्थात इस पूरे समय में सोचिए कितने प्रकार के परिवर्तन हुए जलवायु में, और सब बहुत से जीव विलुप्त हो गए। डायनासोर को हमने देखा, बहुत से जीव ऐसे थे विलुप्त हो गए, लेकिन यह जो जीव था मछली की प्रजाति थी, यह बहुत पुरानी प्रजाति थी। अब कहेंगे इसका क्या प्रमाण है, तो इसके पीछे का उनका साहित्य है। जैसे हम कहते हैं ना हमारे यहाँ कथाएं हैं कि हमारे यहाँ ये भगवान थे, इसी प्रकार इनके यहाँ जो साहित्य है उसमें इसको बताया गया 200 मिलियन जो है कि पुरानी ये मछली थी, और अब क्या हो गई है, मानवीय हस्तक्षेप के कारण क्या हो गई है, विलुप्त हो गई है।
इसके जो प्रमुख आवासीय क्षेत्र थे वह येलो रिवर क्षेत्र और यांगजी रिवर क्षेत्र थे। येलो रिवर और यांगजी रिवर क्षेत्र कहाँ के? चीन के क्षेत्र है। यांग येलो रिवर क्षेत्र में तो पहले ही समाप्त हो चुकी थी, अब यह जो कुछ मात्रा मिल रही थी वह यांगजी रिवर क्षेत्र में मिल रही थी, वह भी समाप्त हो गई है। मैं आपको इसका लोकेशन दिखा देता हूँ इस मैप के, तो आपको थोड़ा सा इमेज और क्लियर हो जाएगा कि आखिर ये जीव कहाँ पर मिलता था, और साथ ही साथ इससे ये भी पता चलेगा कि क्यों यह जो है कि विलुप्त हो गया। ये देखिए आपको यांगजी रिवर बेसिन आपको यह दिखाई दे रहा है। तो यह जो क्षेत्र है यांगजी रिवर बेसिन, यह क्या है, इसी क्षेत्र में मिलती थी। कुल मिलाकर यह आप देख रहे हैं नदी वाला क्षेत्र है, इसका मतलब क्या हुआ, ये फ्रेश वाटर की जो है कि क्या थी, मछली थी, जो कि क्या हो गई है, विलुप्त हो गई। प्रश्न आएगा इसके विलुप्त होने के कारण क्या है, तो आइए एक एक करके मैं आपको इसके वर्णों को जाता हूँ। पहले सबसे पहले बात इसको देख लीजिए, अभी विलुप्त तो इसको अभी घोषित किया गया है दो दिन पहले, लेकिन इसको अंतिम बार जो देखा गया था 2003 में देखा गया था। हालांकि कुछ जो समीक्षक हैं, जो है कि रिपोर्ट्स हैं, वो 2007 का हवाला देती हैं, लेकिन मैंने इसको काफ़ी क्रॉस चेक किया और यह जो 2003 में जो है कि लास्ट टाइम स्पॉट की गई थी, यह ज़्यादा प्रमाणिक निकलता है, इसीलिए मैंने इसको स्क्रीन पर लिया। यह तीस फीट, ट्वेंटी थ्री फीट तक लंबी हो सकती है, लेकिन औसतन जो लंबाई होती है वो 10 फीट के नियर अबाउट होती है। तो इससे अगर आपसे पूछ लिया जाए स्टेटमेंट देख के कि अगर यह सही है कि नहीं, और उसमें लिखा हो कि इसकी औसतन लंबाई 10 फीट होती है, तो आप इसको सही मानेंगे। यह स्वच्छ जल में पाई जाती है, जैसा कि मैंने आपको बताया। इसके अलावा देखिए आपके पास जो है कि और इन्फॉर्मेशन जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यह प्रजाति जैसा कि मैंने बताया 200 मिलियन पूर्व धरती पर है और अब केवल इसकी तस्वीरें हमारे पास बची हैं। इसका मतलब है कि मानवीय हस्तक्षेप की शिकार हो गई है। इसकी जो लंबी नाक थी, इस पर एक चीज ध्यान दीजिएगा, इसकी लंबी नाक का काफी जो है कि महत्व था। इसके नाक से जो है इलेक्ट्रिक एक्टिविटी होती थी। आप खुद सोचिए, कोई जीव है तो वह शिकार जब करेगा तो शिकार कैसे करेगा, किस पता करेगा कि शिकार कहाँ पे। तो दरअसल साइंस ये मानता है कि इनकी नाक में से कुछ ऐसे वेव्स निकलते थे जिससे शिकारियों को सर्च करते थे और यह शिकार ढूंढने और उसका शिकार करने में सहायक होता था। जैसे इसकी लंबी नाक है तो ये क्या, क्या काफी नुकीला भी होता था, उसकी वजह से प्रहार भी करते थे और इसी नाक की वजह से क्या होता था, ये सर्च भी करते थे। यहाँ पर एक चीज और जो सबसे इंपॉर्टेंट है कि आईयूसीएन जो कि रेड लिस्ट निकालती है 2003 में ही इसे क्रिटिकली इंडेंजर्ड सूची में डाल दिया गया था। अर्थात अगर हम क्या करते, जब यह इंडेंजर्ड सूची में इसको डाला गया और जब लास्ट में एक्सपोर्ट की गई, उसी समय से अगर हम क्या करते, बहुत विशेष प्रावधानों के तहत इसको कंजर्व करते, प्रोटेक्ट करने का प्रयास करते, तो हो सकता था इस जीव को हम बचा सकते थे। अब इसका हमारे पास डीएनए जीन तक नहीं है, तो स्वाभाविक ये दोबारा अस्तित्व में नहीं आ पाएगी। और एक चीज ये भी बताता है कि आईयूसीएन ने जिसको इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला, बहुत से जैसे देश है उनको क्या होता है कि जैसे किसी जीव को इंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला उनको लगता है हाँ ठीक है ये बच जाएगी, लेकिन यहाँ पे ध्यान देना होगा कि कई जीवों को इंडेंजर्ड कैटेगरी में डालने के बाद सरकारों ने बहुत जो है कि प्रभावी कदम नहीं उठाए और उसके वजह से क्या हो, जीव समाप्त हो गए।
इसके जो विलुप्त होने के प्रमुख कारणों में दो चीज़ों को बताया जा रहा है। एक तो जो है कि अति मत्स्य, अर्थात जो है कि बहुत ज़्यादा ओवर जो है कि लेवल पर क्या किया जा रहा था, फिशरिंग की जा रही थी। तो साथ ही साथ बांध निर्माण को बताया जा रहा है। बांध निर्माण, जैसे बांध आप बनाते हैं, एक नदी है उसमें से पानी फ्लो हो रहा है, आप पानी को रोक देते हैं। तो सोचिए अगर आपने बांध बना दिया और बांध से पानी गिरता है तो कोई जीव आएगा तो या तो ऊपर रह जाएगा नीचे, ऐसा तो नहीं होगा नीचे से चढ़ के पानी ऊपर उतना ऊपर जा सके। तो दरअसल बांधों की वजह से क्या होता है, प्रजातियों को नुकसान होता है। इसलिए जब भी आप भी बांध के विषय में लिखते हैं तो आप एक लाइन उसमें जरूर लिखते हैं कि इससे क्या होगा, जो मछली, जो पानी के जीव है उनको क्या होगा, नुकसान होगा। अब विकास और पर्यावरण के बीच को संबंधों का अध्ययन करने वाले लोगों का मानना है कि ये हमें इस प्रजाति का जाना हमारे लिए वेकअप कॉल है। वेकअप कॉल का मतलब है कि अब तो जाग जाओ, अब तो समझो कि हम जिस प्रकार का विकास प्रक्रिया अपना रहे हैं। हम चीन के जो देश है वो क्या है, बड़े-बड़े बांधों के लिए जाना जाता है, उसको जहां भी जगह मिलती है वो बांध बना देता है और उस बांध के द्वारा वो क्या करता है, इलेक्ट्रिसिटी बनाता है और साथ ही साथ जो है कि वो सिंचाई के लिए प्रयोग करता है, वह टूरिज्म को भी प्रमोट करता है। तो दरअसल यह कहा जा रहा है इससे भी एक घटना चाइनी, चाइना में जरूर हुई है, लेकिन पूरे विश्व समुदाय के लिए वेकअप कॉल है कि अब हमें समय रहते इसको क्या कर लेना है, जान जाना चाहिए। हुआ क्या था कि जो है कि 1980 के दशक में यांगजी नदी पर क्या हुआ था, यह डैम बनाया गया था और इस डैम के बनाने से क्या हुआ था, काफ़ी ज़्यादा मछलियों को क्षति हुई थी। और इसके कारण अगर हमने 1990 के दशक या 2000 तक हमने इस पर ध्यान दिया होता और हमने यह डैम के वजह से जो इनकी संख्या घट रही थी, कई रिपोर्ट्स आई कि इनकी संख्या में घट रही है, लेकिन उस समय हमने इसको जो है कि गंभीरता से नहीं लिया। अगर इसको हमने गंभीरता से लिया होता तो इस जीव को हम बचा सकते थे। अब तो हम ये जो कि चाइनीज पेडल फिश तो चली गई है, अब हमारे पास बची हुई अमेरिकन पेडल फिश जो कि लगभग इसी की तरह से देखने को मिलती है। यह मुख्य रूप से मिसिसिपी, मिसिसिपी नदी क्षेत्र में पाई जाती है। कौन सी? अमेरिकन पेडल फिश, जिसका वजन जो है कि लगभग पचास के जी तक होता है। हालांकि आप कई सोर्सों में इसका जो वजन देखेंगे वो काफ़ी ज़्यादा तक लिखा मिलाएगा, कई जगह 500 केजी तक लिखा मिलेगा। तो कुल मिलाकर यह जो है काफ़ी बड़ी वाली मछ जो है कि मछली है, इसको हमें संरक्षित करने की ज़रूरत है, नहीं तो क्या हो जाएगा, यह जो अमेरिकन पेडल फिश बचा हुआ ये भी समाप्त हो जाएगा। प्रश्न आएगा महत्व क्या है, तो इसको क्या करिएगा आप मेरीन इकोसिस्टम या समुद्री या फिर नदीय पारिस्थितिकी तंत्र से जोड़िएगा। समुद्री मैं इसलिए कह रहा हूं कि कोई भी जीव होता है अगर पानी वाला है तो कहाँ होगा, या तो फ्रेश वाटर या सेलाइन वाटर या खारे जल में होगा। तो किसी भी पारिस्थितिकी तंत्र का जो जीव होता है वह अपने क्षेत्र में काफी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो दरअसल इसका पारिस्थितिकी संरक्षण हमें जरूर करना था। संरक्षण कैसे करेंगे, तो स्वाभाविक है जो मानवीय हस्तक्षेप हमने बढ़ा दिया, इसी मानवीय हस्तक्षेप को क्या करना है, कम करने की जरूरत है। जैसे कि ये देखिए, ये जो यांगजी रिवर बेसिन क्षेत्र है इसमें हम क्या करें, अगर, अ, जो है कि हमने इसमें सही से ध्यान दिया होता, हमने डैम बनाते समय या जो है कि इसको प्रोटेक्ट करते समय, ऐसा नहीं कि बांधों से हमेशा नुकसान ही होता है, उससे सभी ज-, अ, मछलियां जो है कि मर जाती हैं। कई बार क्या होता है, डैम को इस प्रकार बनाया जाता है कि मछलियों को आने जाने के लिए एक रास्ता रखा जाता है। अगर हम उस रास्ते को बचा के रखते तो इससे क्या हो सकता था, उस जीवों को फायदा हो सकता था, लेकिन हमने ऐसा कोई विशेष प्रावधान नहीं किया। तो हमें इनको संरक्षण कैसे करना है, स्वाभाविक है जो अति शिकार होता है इसको रोकना है। हम जो भी विकास कार्य कर रहे हैं उसका निगेटिव इंपैक्ट किस जीव पर किस तरह से पड़ रहा है उसका इन्वायरमेंटल एनालिसिस करते हैं। एनालिसिस से जो रिपोर्ट्स आए, जो तथ्य है, उनको हम गंभीरता से लें और उसमें क्या करें, मानवीय जो, जो भूमिका है वो सिर्फ संसाधनों के दोहन तक ना होकर संसाधनों के संरक्षण तक हो, और संसाधन किसी भी प्रकार के हो सकते हैं। स्वाभाविक है क्या करेंगे हम इसका संरक्षण कर पाए। स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you so much.